हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? गाइस मैं हूं राहुल अग्रवाल और सफल बैच फॉर CUET आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, era of one party dominance जो हमारा चैप्टर नंबर टू था, कौन सी बुक का? Politics in India since independence. ठीक है, सो जितने भी स्टूडेंट्स नया बेसिकली नया नया जुड़े हैं और पहली बार लेक्चर देख रहे हैं, उन सभी से रिकमेंडेशन ये है कि जो मेरे पिछले लेक्चर्स हैं CUET Wallah यूट्यूब चैनल में जाके आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों politics in India since 1947 यानी कि इंडिपेंडेंस, बेसिकली आजादी सबसे बड़ा चैलेंज था। बचपन से सुनते आ रहे हो ना, मम्मी पापा बोलते थे ना कि 200 सालों से अंग्रेजों के गुलाम थे, आजादी नहीं मिली होती तो किसी के घर में झाड़ू पोछा लगा रहे होते। बचपन से सुनते आ रहे हैं हम। तो हमें पता है कि सबसे बड़ा चैलेंज तो था आजादी। आजादी से पार बेसिकली हमें आजादी मिल गई 1947 में, अंग्रेजों से पार पाली हमने, अंग्रेजों से मुक्ति मिल गई हमें। उसके बाद सबसे बड़ा चैलेंज था देश को जोड़े रखना, यूनाइट रखना। तो वो हमने फर्स्ट चैप्टर में देख लिया कि कैसे हुआ। अब सेकंड चैप्टर में हम ये देख रहे हैं कि जो दूसरा चैलेंज था, यानी कि लोकतंत्र को स्थापित करना, लोकतंत्र को स्टैब्लिश करना, वो हमने कैसे किया। हमने मतलब कि हमारे देश के लीडर्स ने, जिनके हाथों में डिसीजन लेने का पावर था, ठीक है, उन्होंने कैसे किया। तो ये सेकंड चैप्टर है era of one party dominance. आज हम important political parties के बारे में भी पढ़ेंगे जो इस चैप्टर में दिए गए हैं। उससे पहले जो हमने कल लेफ्ट किया था ना, मैंने कल आपको क्या बताया था कि भाई 1950 में, 1950 में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन 26 ऑफ जनवरी क्या हो गया था, लागू हो गया था। ठीक है, ये आप सभी को पता है कि भाई 26 जनवरी 1950 कॉन्स्टिट्यूशन हमारा लागू हो गया। इलेक्शन कमीशन कब बना? इलेक्शन कमीशन बना था 1950 में। ये सारे फैक्ट्स मैंने कल कराए आपको। सुकुमार सेन हमारे देश के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने। उनके सामने बहुत सारी समस्याएं थी। 17 करोड़ जो वोटर्स थे उसमें से सिर्फ 15% पढ़े लिखे थे।
ठीक है, देन उसके बाद जो इलेक्टोरल रोल बना जिसमें वोटर्स के नाम थे, उसमें लेडीजों के नाम कैसे थे, श्यामू की माँ, रामू की चाची, इस तरीके से थे। सुकुमार सेन जी ने बोला श्यामू की माँ और रामू की चाची को मैं कहाँ ढूंढता फिरूंगा भैया, तो सारे इलेक्टोरल रोल्स को प्रॉपर बनाया गया, सबके नाम लिखवाए गए। फिर उसके बाद मैंने एक वर्ड आपको बताया था डिमार्केशन, मतलब कि वाराणसी का एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था कि भाई कौन सी लोकसभा की सीट कहां तक होगी, ये डिमार्केट किया गया, सारा कुछ सेटअप किया गया। अब हमने ये डिसाइड किया कि हमारा जो इलेक्शन होगा उसमें 21 साल से ऊपर का हर एक व्यक्ति वोट करेगा। तो बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज करने लग गए कि भारत जैसा गरीब देश जो कि अभी-अभी आजाद हुआ है, जिसने पार्टीशन विभाजन झेला है, जहां इतनी समस्याएं हैं, लोगों के पास रहने खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, वहां पे आप वोट करवा रहे हो। मतलब आप खुद सोचो ना कि ये एक गरीब घर है, इस घर में तीन लोग रहते हैं, तीन में से एक बूढ़ा बाप है, वो पैसा कमाता है, एक बच्चा है और एक उसकी मां है। अब ये तीन लोग जिनकी सबसे बड़ी समस्या है अभी का खाना कैसे मिलेगा, आप इन्हें बोल रहे हो कि कल जाके वोट करके आओ, तो लोग मजाक बनाने लग गए कि पहले लोगों के खाने पीने का तो इंतजाम कर लो। लेकिन हमारे लीडर्स ने दूर की सोची थी, उन्हें पता था कि अभी शुरुआत में दिक्कत जरूर आएगी, लेकिन यही एक तरीका है और हमने अगर अभी ये नहीं किया तो बाकी देशों की तरह हम भी पीछे चले जाएंगे। ठीक है, तो इलेक्शंस फाइनली हुए। 1952 का जो इलेक्शन है, इसको 1952 का इलेक्शन इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये फरवरी 1952 तक चला था और ज्यादातर जनता ने 1952 में वोटिंग की थी। तो डेमोक्रेसी सक्सेसफुली स्टैब्लिश हो गई। पहला चुनाव 1952 में इंडिया में हो गया, फर्स्ट लोकसभा इलेक्शन। भारत में सक्सेसफुली डेमोक्रेसी स्टैब्लिश हो गई। ये बात मैं क्यों कह रहा हूं, आप सोच रहे होगे कि सर क्या सिर्फ एक इलेक्शन के हो जाने से हम बोल सकते हैं कि सक्सेसफुली डेमोक्रेसी स्टैब्लिश हो गई? बिल्कुल नहीं बोल सकते, एक इलेक्शन के बेसिस पे नहीं बोल सकते। लेकिन उस इलेक्शन में सामने क्या आई चीज, उस इलेक्शन में सबसे बड़ी चीज सामने ये आई कि लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। उस समय सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, ना ट्विटर था, ना टिकटॉक था, ना फेसबुक था, ना इंस्टाग्राम था। उस समय तो लोगों को यह सब कुछ पता ही नहीं था, गूगल तक नहीं था।
उस जमाने में भी लोगों ने बहुत ज्यादा नंबर्स में अपने घरों से निकल के वोट किया और लोगों ने यह दिखाया कि हमें भी इस देश की चिंता है। जरूर हमारे सामने शाम की रोटी की चिंता है, लेकिन देश की भी हमें चिंता है। यह तो पहला रीजन था। दूसरा रीजन जिसकी वजह से मैं कह रहा हूं कि इंडिया में डेमोक्रेसी सक्सेसफुली स्टैब्लिश हुई, वो ये था कि इलेक्शन के रिजल्ट आने के बाद जैसे दो कैंडिडेट्स हैं ए और बी, ए जीत गया, बी हार गया। हारने के बाद भी ए और बी में कोई लड़ाई नहीं थी। सामने वाला समझ रहा था कि अच्छा ठीक है, मैं इस वजह से हार गया हूंगा, वो अपनी हार खुले दिल से एक्सेप्ट कर रहा था। तो ये एक बहुत बहुत बड़ा इंडिकेशन था जो ये दर्शाता था कि लोगों को इस सिस्टम में मजा आएगा आने वाले समय में। People enthusiastically participated in the election, there was tough contest between the candidates. ठीक है, अच्छी खासी टक्कर चल रही थी, ऐसा नहीं था कि बहुत गंदे तरीके से लोग हार रहे थे। कई कई जगह तो 500, 700, हजार वोटों से हार हुई है। तो एक अच्छा खासा कंपटीशन था। अब लोगों को समझ में आ रहा था कि ये हमारा देश है, अब हम अंग्रेजों के गुलाम नहीं हैं, ये हमारा देश है। सिस्टम में चाहे खामियां हो, खराबी भी हो, बट हम ही तो इसको सुधारेंगे, धीरे धीरे हम इसको सॉर्ट करेंगे। ठीक है, so the losing candidates also declared the results correct. ऐसा नहीं था कि हारने वाला बोल रहा है कि चुनाव गलत हुआ, फिर से चुनाव कराओ, वो रो रहा है या इल्जाम लगा रहा है, ऐसा नहीं था। बहुत अच्छे से सब कुछ हुआ था। The Indian people carried out this election experiment and all the critics were silenced. जितने भी लोग पहले बुराई कर रहे थे सब शांत हो गए। सबने बड़े ही मतलब अमेजिंग तरीके से चीजों को देखा, आश्चर्यचकित रह गए कि ऐसा कैसे हो गया। भाई लोग क्या होता है ना, जब भी आप अभी आप CUET की तैयारी कर रहे हो, आपका बगल वाला बगल वाला पड़ोसी आपको बोलेगा अरे तुझसे नहीं होगा ये, तेरे तो ट्वेल्थ के एग्जाम में सिक्सटी परसेंट नहीं आते, तू CUET कैसे निकालेगा। कल को आप एग्जाम निकाल दो तो आपका पड़ोसी एकदम आश्चर्यचकित हो जाएगा ना, अरे यार इसने कैसे कर लिया। तो बस वैसी हालत थी। लोग तो वेट कर रहे थे कि कब इंडिया फेल हो और उनकी बात सही हो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये एक्सपेरिमेंट जो इंडिया ने इलेक्शन का किया सक्सेसफुल साबित हुआ। नाउ अब आते हैं कांग्रेस के ऊपर।
तो दोस्तों अभी का जो हमारा इलेक्शन का सेटअप है वो कैसा है? हर पांच साल में लोकसभा के इलेक्शन होते हैं और पांच पांच सालों में ही स्टेट के इलेक्शन भी होते हैं। लेकिन अभी इलेक्शन एक साथ नहीं होते ना, मतलब आप देखते होगे जैसे अभी इलेक्शन हो रहे थे कुछ महीने पहले, तो अगले साल कहीं कहीं पे इलेक्शन है, फिर उसके एक साल बाद किसी राज्य में इलेक्शन है, तो एक साथ नहीं होता। कहीं छत्तीसगढ़ का इलेक्शन हो रहा है तो छह महीने बाद यूपी में इलेक्शन हो रहा है, ऐसा होता है। लेकिन जब हमने ये सिस्टम की शुरुआत की 1951-52 में, तब एक साथ इलेक्शन कराए गए थे लोकसभा में भी और हर एक स्टेट में भी, हर जगह चुनाव एक साथ कराया गया था। और एक दो स्टेट्स को छोड़ के कांग्रेस पार्टी हर जगह जीती, हर जगह जीती। और इसीलिए इस चैप्टर का नाम है era of one party dominance, कि एक पार्टी का एक छत्र राज रहा। हम आएंगे उस पे कि क्यों, क्या कारण था, कांग्रेस क्यों इतना ज्यादा सक्सेसफुल हो पाई। तो उससे पहले आपको मैं यहां पे यह बता दूं कि टोटल दोस्तों 489 लोकसभा सीट थी, उसमें 364 सीटें, 364 सीटें जो कि बहुत ही जबरदस्त मेजॉरिटी है, वो हासिल की कांग्रेस पार्टी ने। ठीक है, आपको यह बता दूं मैं कि लोकसभा में जितनी भी सीटें होती हैं, ठीक है, जैसे कि आज करंट की अगर हम बात करें तो 540, 545 के आसपास सीटें हैं, तो 540 ले लेते हैं, तो जो भी पार्टी इसका डिवाइडेड बाय 2 प्लस 1, ठीक है, यानी कि 270, 271 के आसपास बनेगा। तो जो भी पार्टी इस मेजॉरिटी के आंकड़े को टच करती है ना इलेक्शन में, जिसने भी इतनी सीटें जीती होती हैं वो सरकार बनाती है। अगर इससे कम सीटें आएंगी तो सरकार बनाने में प्रॉब्लम होती है। तो 489 बाय 2 करोगे तो 246 के आसपास आएगा। कांग्रेस ने तो उससे भी 100 से भी ज्यादा सीटें एक्स्ट्रा हासिल कर ली। तो आप सोच सकते हो कि कितनी जबरदस्त तरीके से कांग्रेस ने जीत हासिल की थी। सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी थी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, जिसके बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे भी। ये पूछा जाता है क्योंकि ये तो हर बच्चे को पता है कि चुनाव किसने जीता, कांग्रेस ने। सेकेंड कौन आया था? हिमालय पे सबसे पहले कौन चढ़ा सबको पता है, दूसरा कौन आया नहीं पता होता।
दूसरा बंदा कौन पहुंचा लोगों को नहीं पता होता। इसीलिए यहां पे यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी है कि जो हमारा फर्स्ट इलेक्शन हुआ था 51-52 में, सेकेंड पार्टी कांग्रेस के बाद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया थी जिसने 16 सीटें जीती थी। अब आप फासला देख लो, अंतर देख लो दोनों पार्टी के बीच का। मतलब एक तो होता है ना कि मैंने 100 मार्क्स हासिल किए, क्लास में जो सेकंड आया है उसने भी 95 हासिल किए, बट यहां क्या है कि मैंने 100 मार्क्स मैं लेके आया हूं, दूसरा बंदा 10 नंबर लेके आ रहा है। इतना फासला था, एक तरफ 364 दूसरी तरफ 16। तो ये है डोमिनेंस, ये था डोमिनेंस। अगर ऐसा होता ना कि फर्स्ट और सेकंड के बीच में ज्यादा गैप नहीं रहता तो हम ये नहीं कहते कि कांग्रेस का डोमिनेंस था, बट यहां तो पूरा डोमिनेंस था। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी देश के पहले प्रधानमंत्री सक्सेसफुली बन गए, कांग्रेस की सरकार देश में बन गई। ठीक है, now in the elections of 1952, where the Congress got 364 seats on one hand, the CPI could only win 16 seats. इसको तीन बार, चार बार, पांच बार पढ़ लो, रट लो, याद कर लो कि सेकंड कौन थी, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। ठीक है, नाउ आपके मन में सवाल आ रहा होगा, मुझे पता है क्योंकि जितने भी बच्चे मेरी क्लास देखते हैं सब बहुत क्यूरियस हैं और अच्छे-अच्छे सवाल करते हैं, जिसके लिए मैं बहुत ज्यादा बहुत खुश हूं और आप सभी की मैं तारीफ भी करना चाहता हूं कि आप सभी इतना इंटरेस्ट लेके पॉलिटी पढ़ते हैं, Political Science पढ़ते हैं। तो आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि Rahul Sir क्यों ऐसा, कांग्रेस पार्टी क्यों जीती और क्या देश में दूसरी Political Parties नहीं थी कि सभी ने कांग्रेस को वोट दिया? बिल्कुल सही सवाल है आपका। और भी Political Parties थी, ऐसा नहीं था कि नहीं थी, लेकिन किसी भी पार्टी का जो एक्सपीरियंस था, जो मेंबरशिप थी, वो कांग्रेस पार्टी जितना तो हो ही नहीं सकता था ना, क्योंकि कांग्रेस पार्टी तो पिछले 50-60 सालों से 1885 में।
कांग्रेस बनी, ठीक है। अब 1885 में कांग्रेस बनी थी तो उस समय एम क्या था? देश को आजादी दिलाना। धीरे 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 कांग्रेस पॉलिटिक्स में भी इन्वॉल्व होती चली गई। बड़े बड़े नेता इसके साथ जुड़े, चाहे महात्मा गांधी हो, चाहे जवाहरलाल नेहरू हो, चाहे वल्लभ भाई पटेल हो, चाहे जो भी हो, देश में देश का रिप्रेजेंटेशन कांग्रेस ही तो एक तरीके से कर रही थी। अंग्रेजों की लड़ाई कांग्रेस के साथ ही तो होती थी, ठीक है। तो कांग्रेस पिछले 50-60 सालों से देश में ऑलरेडी आजादी की लड़ाई के लिए बहुत काम कर रही थी। हर गांव गली कूचों में कांग्रेस के लोग थे। उनका मेंबरशिप इतना तगड़ा बन गया था कि जहां कोई नहीं पहुंचता वहां कांग्रेस पहुंच जाती थी। चाहे बच्चे हो, चाहे स्टूडेंट्स हो, चाहे बुजुर्ग हो, हर कोई कांग्रेस पार्टी का हिस्सा था भाई, क्योंकि उस समय तो सबको आजादी चाहिए थी ना। उस समय तो सब अंग्रेजों से छुटकारा पाना चाहते थे। तो अब जब अंग्रेजों से छुटकारा मिल चुका तो कांग्रेस पार्टी ने जो इतनी मेहनत की उसका फायदा तो उसे मिलना ही था ना। इसीलिए कांग्रेस इतना सक्सेसफुल साबित हुई। अब आप खुद सोचो, सपोज मेरे घर के सामने एक स्कूल है, उस स्कूल पे गुंडों ने कब्जा कर लिया। अब मैं उस स्कूल की लड़ाई लड़ रहा हूं बहुत सालों से, ठीक है। अब 10 साल से मैं उस स्कूल की लड़ाई लड़ रहा हूं, 10 साल बाद मैंने वो लड़ाई जीती और मैंने गुंडों को भगवा दिया, भगा दिया। उसके 2 साल बाद स्कूल में प्रिंसिपल के लिए इलेक्शन होता है और एक तरफ मैं खड़ा हूं, तो आप खुद सोचो कि मुझे ज्यादा वोट मिलेंगे ही ना। हर कोई जानता है कि मैं क्या कर रहा हूं इतने सालों से, मैं स्कूल को गुंडों से आजाद कराने में लगा हूं, तो उसका फायदा तो मुझे मिलेगा ही। मेरे प्रिंसिपल बनने के बाद देखा जाएगा कि मैं कैसा प्रिंसिपल हूं या नहीं हूं, लेकिन एक बार तो मुझे जिताया जाएगा ना। तो कांग्रेस पार्टी के साथ भी यही हुआ, ठीक है। अभी आपने बहुत तरीके की बातें आप सुन रहे होगे, बीजेपी का, भारतीय जनता पार्टी जिसकी आज सरकार है, उनका भी बार-बार यही कहना रहता है कि कांग्रेस पिछले 70 सालों से देश में राज कर रही है, ज्यादातर हिस्सा कांग्रेस ने राज किया है, इसलिए देश में जो भी समस्या है उसकी जिम्मेदार कांग्रेस है।
है ना। तो शुरुआत में तो कांग्रेस का इस, कांग्रेस को इसका फायदा बेहतरीन तरीके से मिला। So this happened because Congress biggest और ओल्डेस्ट पार्टी थी, ठीक है। दूसरी चीज क्या है ना, अब ये तो 1885 से अपना काम कर रहे थे। इलेक्शन 1952 में जब हुआ, कांग्रेस का तो सारा कुछ सेटअप रेडी था, उनको तो बस पॉलिशिंग करनी थी। लेकिन जो दूसरी Political Parties थी, अब कोई पॉलिटिकल पार्टी 1940 में बनी थी, कोई 1952 में ही जाके बनी या 51 में बनी, तो वो जो Political Parties नई नई पैदा हो रही थी, उनका मुकाबला किससे था? कांग्रेस जैसी पार्टी से, जिसको ऑलरेडी हर कोई जानता था। तो कहां जीत पाते वो कांग्रेस से? ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। So Congress was the only party whose organization was spread all over the country. Freedom struggle की लिगेसी, यानी कि फ्रीडम स्ट्रगल का फायदा, लोगों के सेंटिमेंट्स कांग्रेस के साथ थे। हर कोई चाहता था कि भाई इन्होंने हमारे देश के लिए इतना कुछ किया है, ऐसी सोच थी। देन उसके बाद जो लीडर्स थे, चाहे जवाहरलाल नेहरू हों, चाहे वल्लभ भाई पटेल हों, इनका एक अलग ही बोलबाला था, करिश्मा, करिश्मेटिक लीडर्स। तो इनकी लीडरशिप थी, ठीक है, इनकी लीडरशिप ने भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया। Then support of all classes and inclusion of all ideologies. तो चाहे किसी भी सोच का व्यक्ति हो, चाहे अमीर हो, गरीब हो, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, पुरुष हो, महिला हो, हर तबके का व्यक्ति कांग्रेस के साथ था। इससे बड़ा तो और कोई रीजन हो ही नहीं सकता। So the rule of Congress was similar to the dominance of one party. अब आपके मन में एक और सवाल आएगा, क्योंकि मुझे पता है आपका तूफानी दिमाग चल रहा है। आपके मन में आएगा कि सर क्या इंडिया एक लौता ऐसा देश है जहां पे कांग्रेस पार्टी ने जो डोमिनेंस किया, जो One Party Dominance हम पढ़ रहे हैं, क्या इंडिया में इकलौता ऐसा हुआ था और किसी देश में ऐसा नहीं हुआ? आपके मन में आ रहा होगा। तो दोस्तों बिल्कुल हुआ, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज में, जैसे कि क्यूबा, चाइना, सीरिया, ठीक है, तो क्यूबा, चाइना, सीरिया ये तो ऐसी देश हैं जिनके कॉन्स्टिट्यूशन में ही वन पार्टी रूल मेंशन्ड है, वहाँ ऑपोजिशन पार्टी होती ही नहीं है, वहाँ वन पार्टी रूल ही होता है। ठीक है, देन उसके बाद कुछ ऐसे देश जैसे कि म्यांमार और बेलारूस, वहाँ पे भी वन पार्टी रूल था, लेकिन वो मिलिट्री द्वारा बनाया गया। तो इंडिया में जो कांग्रेस पार्टी का जो डोमिनेंस था वो इन देशों से बहुत मायनों में अलग था, डिफरेंट था। कैसे? वो ऐसे दोस्तों, क्योंकि इंडिया में कांग्रेस पार्टी का डोमिनेंस मार पिटाई से, जोर जबरदस्ती से, लड़ाई झगड़े से, आर्मी लगा के नहीं हुआ था ना। इंडिया में कांग्रेस पार्टी का डोमिनेंस हुआ था लोगों के वोट करने से। लोगों ने वोट किया था और कांग्रेस पार्टी को जिताया था ना। कांग्रेस पार्टी को 364 सीटें मिली थी ना, तब जाके उनका डोमिनेंस हुआ। तो बाकी देशों में और इंडिया के डोमिनेंस में अंतर यह था कि इंडिया में जो डोमिनेंस हुआ वो डेमोक्रेटिकली हुआ, लोकतांत्रिक तरीके से हुआ, गलत तरीके से नहीं, जोर जबरदस्ती से नहीं हुआ। ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि the dominance of Congress was established through democracy which shows the popularity of Congress in India. पता है मेरे दादाजी, हालाँकि मेरे दादाजी आजादी के समय बहुत छोटे रहे, बहुत छोटे थे, आ, चार पांच साल के थे, तो वो एक कहानी बताते हैं कि उस समय वो ऐस, ऐसा दौर था कि अगर कोई बोलता ना कि मैं कांग्रेस को वोट नहीं दूँगा तो लड़ाई हो जाती थी, दोस्तियाँ टूट जाती थी, रिश्ते खत्म हो जाते थे। कांग्रेस को वोट नहीं देगा, चल निकल मेरे घर से, देशद्रोही है तू, कांग्रेस को वोट नहीं करेगा, दूसरी पार्टी को वोट करेगा, सोच भी कैसे लिया। ऐसा, ऐसा करिश्मा कांग्रेस पार्टी का उस दौरान था, ऐसा डोमिनेंस कांग्रेस पार्टी का उस दौरान था। ठीक है, Congress as a social and ideological coalition, ये हमारा अगला टॉपिक है, क्योंकि आपके मन में अभी भी सवाल आने बंद नहीं हुए होंगे, मैं जानता हूँ। अब आप ये सोच रहे होंगे कि सर जब आजादी की लड़ाई हो रही थी तो उस समय और भी तो छोटी छोटी Political Parties होंगी ना, या हर कोई कांग्रेस की तरह ही सोचता था, कांग्रेस जैसा बोलती थी हर कोई वैसा ही करता था? ऐसा तो नहीं हुआ होगा। और आपका सोचना सही है कि बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ था, लेकिन उसके बाद भी कांग्रेस पार्टी की सफलता का जो सबसे बड़ा कारण था वो क्या था? वो था कांग्रेस पार्टी का अम्ब्रेला होना। बहुत बड़ा वर्ड यूज कर रहा हूं, अम्ब्रेला। अम्ब्रेला, छाता। कांग्रेस एक ऐसा छाता थी, एक ऐसा अम्ब्रेला थी जिसमें हर तरीके के आइडियोलॉजी के लोग, हर सोच के लोग, चाहे अलग-अलग ही सोचते क्यों ना हो, कांग्रेस का ही हिस्सा बने रहते थे, क्योंकि उस समय लोगों का एक लार्जर पर्सपेक्टिव था आजादी। बाकी लड़ाई हम लड़ लेंगे यार, बाकी छोटी मोटी लड़ाई, मेरी सोच दूसरी है, तेरी सोच दूसरी है, कर लेंगे, लेकिन जो ग्रेटर कॉज है वो क्या है? अंग्रेजों से लड़ना। और इसका फायदा कांग्रेस को कैसे हुआ? इसका फायदा कांग्रेस को ऐसे हुआ कि कांग्रेस पार्टी में ही अलग-अलग विचारधारा के, अलग-अलग सोच के लोग एक साथ रहते थे। उन्होंने कभी भी कांग्रेस को छोड़ के जाने का नहीं सोचा कि भाई चलो हम अपनी अलग पार्टी बनाते हैं। ठीक है, कुछ पार्टीज ने ऐसा सोचा जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, लेकिन ज्यादातर ऐसा नहीं हुआ। और इस वजह से कांग्रेस का जो एक बेस है, जो बुनियाद है, वो बहुत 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 ही ज्यादा तगड़ी हो गई, जिसका फायदा आज तक मिल रहा है। आप देख लो, छोटे से छोटे गांव में चले जाओ, कांग्रेस पार्टी का आपको हर जगह फैलाव दिखेगा। आज भी जो हमारे दादाजी के जमाने के लोग हैं वो आज भी कांग्रेस के कट्टर समर्थक हैं, वो आज भी दूसरी Political Parties को वोट नहीं देते। सब ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत लोग हैं। ठीक है, तो वो जो कांग्रेस का एक इंप्रेशन था ना, वो लॉन्ग लास्टिंग लोगों के दिमाग में पड़ा। ठीक है, so the Congress party became a social and ideological coalition for, uh, for it merged different social groups along with their identity holding different belief. Coalition मतलब होता है गठबंधन। ठीक है, आपको एक एग्जांपल दे देता हूं कि जैसे चार Political Parties हैं, चारों एक साथ आ गई और चारों मिलके सरकार चला रही हैं।
जैसे कि कांग्रेस का शिवसेना के साथ महाराष्ट्र में कोलिशन था, दिल्ली में केजरीवाल ने, आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाई थी, याद होगा आपको जब केजरीवाल नए नए आए थे। तो इंडिया में कोलिशन गवर्नमेंट जो है, ये भी हम आगे पढ़ेंगे, कोलिशन गवर्नमेंट इंडिया में बहुत कॉमन रहा है, जिसमें दो तीन पार्टी से एक साथ मिलके सरकार बनाती है। तो कांग्रेस भी एक ऐसा कोलिशन बन गई थी, लेकिन जो बाकी पार्टीज थी जिनकी सोच कांग्रेस से नहीं मिलती थी, वो अपने आप को कांग्रेस तक बनाए रखते थे। कांग्रेस के अंदर एक ऐसा सिस्टम था कि हर किसी को अपनी बात कहने का हक था, ठीक है, इस वजह से कभी भी लड़ाई झगड़े होते ही नहीं थे। आप देखिएगा किसी भी जॉइंट फैमिली में, किसी भी जॉइंट फैमिली में झगड़े कब होते हैं? जब आपकी बात कोई सुने ना, जब आपकी समस्या कोई सुने ना। जब तक उस घर में बुजुर्ग रहते हैं तब तक घर टिका हुआ रहता है। जैसे ही बुजुर्ग चले जाते हैं, डेथ हो जाती है, घर बिखर जाता है। ऐसा क्यों होता है? ज्यादातर, हर जगह नहीं, ज्यादातर, क्योंकि जो बुजुर्ग रहता है ना, वो एक मीडिएटर का काम करता है। दो भाइयों के बीच में अगर कुछ बहस हुई है तो वो उसको सॉर्ट कराने का काम करता है, और उसके चले जाने के बाद लड़ाई झगड़े बहस चालू हो जाती है। तो किसी भी पार्टी में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जब तक एक ऐसा सिस्टम बना है ना जहां पे आप अपनी बातों को कह सकते हो, तो वो ऑर्गेनाइजेशन कभी भी टूटता नहीं है। ये हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। So it accommodated the revolutionary, conservative, pacifist, radical, extremist and moderates and the right and the left with all other shades of the center. तो ज्यादा सोचना मत कि ये सब क्या है। Basically revolutionary, conservative, pacifist, radical, extremist, यानी कि ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा अग्रेसिव हैं, ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा शांत हैं, ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं, मतलब हर तरीके की सोच के लोग कांग्रेस का हिस्सा थे। बस इतना समझ जाओ। Congress become a platform for numerous groups and even political parties to take part in the national movement. Ideological currents present within the Congress. Uh, in pre-independence days, many organizations and parties with their own constitution were allowed to exist within the Congress. ठीक है, सो कांग्रेस के अंदर एक ऐसा सिस्टम था कि उन्होंने बोल रखा था भैया कि अगर आप दूसरी पार्टी भी हो, आपका एक अपना खुद का सारा कुछ सिस्टम है, तो भी आप कांग्रेस के अंदर रह सकते हो, हम आपको हमारे अम्ब्रेला में, हमारे छाते में शामिल करेंगे। ठीक है।
उसके बाद सेकंड जनरल इलेक्शन हुआ, फिर थर्ड हुआ। तो सेकंड में भी कांग्रेस पार्टी बेहतरीन तरीके से, सेकंड में तो कांग्रेस पार्टी ने 371 सीटें हासिल कर ली। फर्स्ट में 364, सेकंड में 371, और ज्यादा डोमिनेंस कांग्रेस का बढ़ गया, और ज्यादा कांग्रेस का डोमिनेंस बढ़ गया। देन उसके बाद 1957 में the Communist Party of India formed the government in Kerala and, uh, basically, uh, इस पे हम आएंगे। So in 1957 the second general election was held. Uh, this time the situation remained the same. Congress won almost all the seats. Jawaharlal Nehru जो है दूसरी बार, दूसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने और इस बार भी जो सेकंड पार्टी थी वो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया ही थी। ठीक है। थर्ड जनरल इलेक्शन में क्या हुआ? उन्नीस सौ बासठ में, हर पांच पांच साल में हो रहे हैं ना, तो 52 में हुआ, कांग्रेस ने बहुत अच्छा स्कोर किया। 57 में हुआ, कांग्रेस ने बहुत अच्छा स्कोर किया। उसके बाद 62 में तीसरा हुआ, in which again the Congress party easily won the election. Congress ने 361 सीटें जीती। जवाहरलाल नेहरू तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने। अब मेरे तूफानी बच्चों का क्या सवाल आ रहा होगा? अब मेरे तूफानी बच्चों का सवाल आ रहा होगा कि सर आपने तो बोला था कि लोकसभा इलेक्शन के साथ-साथ स्टेट्स में भी तो इलेक्शन हो रहे थे, आपने स्टेट का तो बताया ही नहीं। स्टेट में क्या हुआ? क्या स्टेट में भी, हर स्टेट में कांग्रेस का ही मुख्यमंत्री था? क्या कांग्रेस ही हर जगह जीत रही थी या दूसरी Political Parties भी थी? तो दोस्तों ये स्थिति थी। ये रहा आपके सामने लेखा जोखा कांग्रेस के डोमिनेंस का। ये आप देख सकते हो, जितना येलो आपको दिख रहा है ना, जितना येलो आपको दिख रहा है वो सारा कांग्रेस है। एक हल्का सा रेड आपको दिख रहा है केरला में, और ये एक आपको आ, थोड़ा सा ब्लूइश कलर दिख रहा है जम्मू कश्मीर में। उसके अलावा देश के लगभग हर हिस्से में, ठीक है, कांग्रेस की ही सरकार थी। तो ये था कांग्रेस का डोमिनेंस, ये था, ठीक है। अब एनसीईआरटी में चैप्टर नंबर 2 में एक चीज यहां पे और दी गई है जिसके बारे में हमारा पढ़ना जरूरी है, वो ये है कि कौन से स्टेट में पहली बार नॉन कांग्रेस सरकार आई, और उसका आंसर था दोस्तों केरला।
ठीक है, केरला में 1957 में कांग्रेस पार्टी की जगह दूसरी सरकार आई और वो थी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। तो ये आपके लिए समझने में कोई ज्यादा मुश्किल की बात नहीं होनी चाहिए। जब मैं आपको बार-बार बता रहा हूं ये चीज, क्या बता रहा हूं मैं आपको कि भाई कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया 16 सीटें लेके आई थी, तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बाकी पार्टी से ज्यादा अच्छा कर रही थी और वो केरला में ज्यादातर उसका बेस था। तो केरला में आपको, मैंने आपको फर्स्ट क्लास में बताया था कि केरला, जो कि उस समय बेसिकली जो प्रेजेंट केरला है त्रावणकोर का हिस्सा हुआ करता था, वहां के लोग बेसिकली इंडिपेंडेंट रहना चाहते थे। वो प्रिंसली स्टेट था, वो इंडिया के साथ नहीं जुड़ना चाहते थे। तो वहां के लोगों को कांग्रेस से थोड़ी सी चिढ़ थी और उसका हमने रिजल्ट 1957 में देख लिया, जब वहां पे कांग्रेस की सरकार नहीं आई, किसकी सरकार आई? कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की, केरला में। ठीक है, सो ई एस नंबूरीपद चीफ मिनिस्टर बने। ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के बहुत बड़े लीडर थे। लेकिन जो कि हम आगे भी पढ़ने वाले हैं, कांग्रेस पार्टी को यह अच्छा नहीं लगा। भैया पूरे देश में हम राज कर रहे हैं, एक स्टेट भी हमारे हाथ से कैसे चले जाए। तो कांग्रेस पार्टी ने दो साल बाद 1959 में अलग-अलग बहानों से प्रेसिडेंट रूल लगा दिया केरला में, और यहां से प्रेसिडेंट रूल के मिसयूज की कहानी भी शुरू होती। ठीक है, तो आगे वाले लेक्चर्स में डिटेल में डिस्कस करते जाएंगे, डोंट वरी। तो आपने क्या-क्या पढ़ लिया अभी तक कि जो हमारा सेकंड चैलेंज था डेमोक्रेसी स्टैब्लिश करना, वो हमने कैसे किया, क्या-क्या चैलेंजेस थे हमारे सामने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के सामने, उन चैलेंजेस को सॉर्ट करके जो फर्स्ट इलेक्शन हुआ उसमें क्या-क्या हुआ, वो सारी चीजें भी आपने देख ली। अब हम बात करेंगे कुछ important political parties की, मेन political parties. तो कांग्रेस के बारे में तो आप सबने पढ़ ही लिया, हमारा पूरा डिस्कशन कांग्रेस का ही लेखा जोखा था। कांग्रेस के अलावा जो और तीन चार Political Parties हैं जिसके बारे में हमें पढ़ना है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले सोशलिस्ट पार्टी।
Socialist party. Socialist party 1934 में बनी थी by some leaders within the Congress. तो अभी मैंने आपको क्या बताया कि कांग्रेस पार्टी में एक ऐसा सिस्टम था कि अलग-अलग पार्टीज भी कांग्रेस का हिस्सा रहती थी, वो कांग्रेस से अलग नहीं होती थी, वो कांग्रेस में ही रहती थी। तो उन्हीं में से एक थी सोशलिस्ट पार्टी। ये 1934 में बनी थी, कांग्रेस के ही अंदर के कुछ लोगों ने इसे बनाया था। लेकिन बाद में 1948 में 1948 में कांग्रेस ने रूल चेंज कर दिया। उन्होंने बोला कि अगर कांग्रेस के अंदर रहना है तो कांग्रेस पार्टी का ही हिस्सा बनना पड़ेगा। अभी तक जो चला आ रहा था कि अलग-अलग पार्टी रह सकती हैं, डुअल मेंबरशिप हो सकती है कि आप कांग्रेस का भी पार्ट हो और आप सोशलिस्ट पार्टी का भी पार्ट हो, अब वो नहीं चलेगा। तो कांग्रेस पार्टी ने डायरेक्ट बोल दिया कि अगर रहना है तो कांग्रेस में रहना है, दूसरी पार्टी में रहना है तो अलग हो जाओ। तो सोशलिस्ट पार्टी जो है फाइनली 1948 में कांग्रेस से अलग होके एक नई पॉलिटिकल पार्टी बनी। ठीक है, तो इतना आपको पता होना चाहिए कि 1934 में यह बनी थी, कांग्रेस के अंदर ही थी। 1948 में कांग्रेस ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव किया और सो, सोशलिस्ट पार्टी एक सेपरेट पॉलिटिकल पार्टी बनी। तो सोशलिस्ट पार्टी ने भी जो फर्स्ट इलेक्शन हुआ था 1952 का, उसमें हिस्सा लिया था, लेकिन ज्यादा कामयाबी उसे नहीं मिली, ज्यादा कामयाबी उसे नहीं मिली। इसके फाउंडिंग प्रेसिडेंट कौन थे? आचार्य नारायण देव जी। एंड इसके और लीडर्स कौन थे? राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, अशोक मेहता, एस एम जोशी, अच्युत पटवर्धन। तो ये सारे नाम, इनमें से राम मनोहर लोहिया जी का नाम सुना होगा आपने। जेपी यानी कि जयप्रकाश नारायण, जो जेपी मूवमेंट भारत में चला था, तो ये बहुत बड़े-बड़े नेता थे जो सोशलिस्ट पार्टी का हिस्सा थे। तो ये सब कांग्रेस से अलग हो गए, इन्होंने एक अपनी पार्टी बनाई जिसका नाम था सोशलिस्ट पार्टी। ठीक है, नाउ ये जो सोशलिस्ट पार्टी थी, जब भी आप अलग होते हो, आप अलग क्यों होते हो? क्योंकि आपकी सोच सामने वाले से अलग होती है। तो सोशलिस्ट पार्टी की सोच ये थी कि कांग्रेस जो है वो अमीरों की पार्टी है, गरीबों की पार्टी नहीं है। कांग्रेस सिर्फ बड़े-बड़े पैसों वालों का सुनती है, उनका ही ध्यान रखती है, छोटे तबके के लोगों को, किसानों को, पीजेंट्स जो हैं, जो वर्किंग क्लास हैं, लेबर क्लास हैं, उनका ध्यान नहीं रखती, हम उनका ध्यान रखेंगे, हम उनका ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो ये जो थी सोशलिस्ट पार्टी की सोच थी, लेकिन उसके बाद भी सिर्फ आइडियोलॉजी से इलेक्शन नहीं जीते जाते। इलेक्शन जीतने के लिए आपका स्ट्रॉन्ग बेस होना जरूरी है, आपका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रांग होना जरूरी है, और ये सोशलिस्ट पार्टी का नहीं था, इस वजह से इन्हें ज्यादा सक्सेस, सक्सेस नहीं मिली। और बाद में जाके सोशलिस्ट पार्टीज और अलग-अलग पार्टीज में टूट गई। किसान मजदूर प्रजा पार्टी, प्रजा सोशलिस्ट पार्टी, संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं उसके। ठीक है, तो ये तो बात हो गई सोशलिस्ट पार्टी की। देखो इनके बारे में ना जितना मैं बता रहा हूं उतना ही पढ़ लो, बहुत है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है। जितना एनसीईआरटी में है, जितना इंपॉर्टेंट है उतना मैं कवर करा रहा हूं, इनफ है, इनफ, मजे से, मजे से पढ़ो, ठीक है। देन उसके बाद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, जिन्होंने 16 सीटें हासिल की थी। तो भैया 16 सीटें यानी कि देश की सेकंड लार्जेस्ट पार्टी बनी है कांग्रेस के बाद, तो इनके बारे में तो पढ़ना बनता ही है, ठीक है। तो 1920s में रशिया में रिवॉल्यूशन हो रहे थे, बोल्शेविक रिवॉल्यूशन जिसे कहा जाता है, तो उन रिवॉल्यूशन से इंस्पायर होके बहुत सारे कम्युनिस्ट ग्रुप्स भारत में पैदा हुए और उन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बनाई। 1935 तक ये सारे कांग्रेस के अंदर ही काम कर रहे थे, क्योंकि कांग्रेस तो थी एक अम्ब्रेला जिसमें सब काम करते थे, तो यहां पे भी वही चल रहा था। 1935 तक ये सारे कांग्रेस के ही अंदर काम करते थे। In 1941 they broke away from the Congress और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया बनी। सोशलिस्ट पार्टी 1948 में बनी थी अलग होके, कम्युनिस्ट पार्टी 1941 में बनी। ये याद रखना, भूलना नहीं। इसके चीफ लीडर्स कौन थे? ईएमएस नंबू-, नंबूदरीपद, जो कि जाके केरला के सीएम भी बने, पीसी जोशी, अजय घोष, ए के गोपालन। ठीक है, तो ये जो पार्टी थी ये सोशलिस्ट और कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी से इन्फ्लुएंस थी, और साथ ही साथ इनका ये कहना था कि 1947 में जो हमें आजादी मिली है वो सही मायने में आजादी नहीं है, हम अभी भी गुलाम हैं, हम अभी भी सोच के गुलाम हैं। अंग्रेज भले ही हमें छोड़ के चले गए लेकिन उनकी सोच अभी भी हम में है। तो इनका यह कहना था कि हमें आजादी मिल तो गई है बट वो ट्रू सेंस में आजादी नहीं कहलाएगी। ठीक है, सो 1951 में बेसिकली इन्होंने चुनाव लड़ा, 16 सीटें हासिल करके ये सेकंड पार्टी बनी। तो इलेक्शन जब इन्होंने 1951-52 में लड़ा था ना, उसके पहले कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया थोड़ा सा वायलेंस के तरीके में आ गई थी, हिंसक हो गई थी, लड़ाई झगड़ा।
दुकानें तोड़ना, हड़तालें करना, ये सब करती थी। उन्हें समझ में आया कि ये सब करके कुछ नहीं होना जाना, और फाइनली उन्होंने ये सब छोड़ के इलेक्शन लड़ने का रास्ता अपनाया। ठीक है, 1964 में सीपीआई दो हिस्सों में टूट गई, एक है सीपीआई और दूसरा है सीपीआई एम यानी कि सीपीआई मार्क्सिस्ट। ये दोनों पार्टी आज भी भारत में हैं और चुनाव लड़ती हैं। ठीक है, देन उसके बाद भारतीय जनसंघ, तो न्यूज चैनल्स में, न्यूज़पेपर्स में बहुत पढ़ते होगे जनसंघ, आरएसएस। तो भारतीय जनता पार्टी जो आज आप देख रहे हो बीजेपी, उसकी जो जड़ है वो इस जनसंघ से ही है। ठीक है, सो 1951 में ये भारतीय जनसंघ की स्थापना हुई थी श्यामा प्रसाद मुखर्जी द्वारा। ठीक है, तो ये जो भारतीय जनसंघ था इसकी सोच ये थी कि हमारा जो देश है उसका एक कल्चर होना चाहिए, एक रिलीजन होना चाहिए, हिंदू भाषा, हिंदी भाषा का उपयोग होना चाहिए, नेशनल भाषा हिंदी होनी चाहिए, इंग्लिश को बॉयकॉट करो। ये सारी इस तरीके की सोच थी। जनसंघ वाले चाहते थे कि पार्टीशन नहीं हो और इंडिया वापस से अखंड भारत की बात करते थे, यानी कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, उस समय तो खैर बांग्लादेश नहीं था, उस समय पाकिस्तान ही था, तो इंडिया पाकिस्तान एक हो जाए और अखंड भारत बन जाए, यूनाइटेड इंडिया बन जाए। ठीक है, तो it's basically they supported making Hindi the national language and they supported the creation of United India by joining Pakistan. इसके मेन लीडर्स कौन थे? श्यामा प्रसाद मुखर्जी, बलराज मधोक, दीनदयाल उपाध्याय। ठीक है, जो सबसे पहला इलेक्शन इन्होंने लड़ा था, इनकी दो तीन सीटें आई थी, ज्यादा सीटें नहीं आई थी। और आज भारतीय जनता पार्टी की देश में सरकार है, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, दो लगातार टर्म पूरा करने वाले, दस साल हो जाएंगे एक साल बाद। 2014 में वो प्रधानमंत्री बने थे, 2024 आ जाएगा एक साल बाद। तो ये वही भारतीय जनसंघ है और आज भारतीय जनता पार्टी। तो दोस्तों मेहनत करते रहोगे ना तो कभी ना कभी सक्सेस मिलती ही है। ठीक है, मिलती ही है। देन उसके बाद स्वतंत्र पार्टी, तो स्वतंत्र पार्टी 1959 में बनी थी और इसकी स्थापना सी राजगोपालाचारी जी ने की थी। आ, ये जो स्वतंत्र पार्टी थी ये कैपिटलिज्म के आइडिया से इंस्पायर्ड थी। बेसिकली दो तरीके की सोच होती है दोस्तों, एक होता है कैपिटलिस्ट सोच जिसमें प्राइवेट सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा होता है, दूसरा होता है नेशनलिस्ट सोच जिसमें स्टेट का, सरकार का इंटरवेंशन ज्यादा होता है। ठीक है, तो स्वतंत्र पार्टी चाहती थी कि सरकार का रोल किसी भी तरीके की, फॉर एग्जांपल गेहूं की खेती, ठीक है, खेती नहीं ट्रेडिंग, फूड ग्रेन्स की ट्रेडिंग, ये सारी चीजों में स्टेट का रोल कम से कम हो, प्राइवेट मार्केट्स को ज्यादा इन्वॉल्व किया जाना चाहिए, ठीक है। तो according to this party the government should intervene less in the economy. और उस समय इंडिया का रशिया के साथ यानी कि सोवियत यूनियन के साथ दोस्ती, दोस्ती यारी अच्छे टर्म्स थे, तो उसका भी ये अपोज करते थे। इनका कहना था कि सोवियत यूनियन के साथ नहीं, अमेरिका के साथ हमें ज्यादा दोस्ती बनानी चाहिए, ठीक है। So they oppose the policy of non alignment. और ये नॉन अलाइनमेंट क्या था? दो गुटों में वर्ल्ड टूट गया था, एक अमेरिका एक रशिया, मतलब सोवियत यूनियन। इंडिया ने बोला हम किसी का साथ नहीं देंगे, हम किसी के भी ग्रुप में शामिल नहीं होंगे, और एक नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी बनी। इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे आगे। तो ये जो स्वतंत्र पार्टी थी वो उस नॉन अलाइनमेंट के खिलाफ थी। इसके मेन लीडर्स कौन थे? राजगोपालाचारी, के एन मुंशी, एम जी रंगा, मीनू मसानी, ठीक है। तो आपने चार Political Parties के बारे में पढ़ लिया ब्रीफ में, जो इस एनसीईआरटी में भी दिए हुए हैं। स्वतंत्र पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी, देन उसके बाद हमने क्या पढ़ा? जनसंघ, ठीक है। और सबसे पहली जो पार्टी हमने पढ़ी थी जो कि इंपॉर्टेंट भी है, सोशलिस्ट पार्टी, ठीक है। तो ये चार Political Parties हैं कांग्रेस के अलावा जिसका मेंशन एनसीईआरटी में किया गया है, ठीक है। तो दोस्तों इसी के साथ आज का लेक्चर, आज का सेशन मैं करता हूं समाप्त। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को काफी कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। और कमेंट्स करो, थोड़ा वीडियो शीडियो लाइक करो, है ना, और अपने जो बाकी दोस्त यार हैं उन्हें भी बताओ इन लेक्चर्स के बारे में, इन क्लासेस के बारे में, कि बहुत ही आसान भाषा में आपका Political Science हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो क्या आपको एमसीक्यूज चाहिए इस चैप्टर से रिलेटेड? कमेंट्स कीजिए, जितने ज्यादा कमेंट्स आएंगे उतने जल्दी एमसीक्यूज का सेशन लेके मैं हाजिर हो जाऊंगा आप सभी के सामने। तो दोस्तों मिलता हूं आप सभी से बहुत जल्द, धन्यवाद।